तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। और आज मैं बात करने वाला हूँ, न्यू टॉपिक है आपका Hemophilia. तो Hemophilia में जो मेन इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं आपके एग्जाम से रिलेटेड, मैं आपको वो सारी बताऊंगा। और जो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था Blooddisorder के बारे में बताया था, और मैंने आपको बताया था कि उसके अंदर जो है हेमोलिटिक के अंदर जो है Hemophilia आता है और सिकल सेल डिसऑर्डर आता है। तो वो मैं आपको नहीं पढ़ाऊंगा, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊंगा। तो वो नेक्स्ट वीडियोस में अब जो है Hemophilia आपका और thalassemia हो गया आपका और सिकल सेल डिसऑर्डर और मल्टीपल डिसेबिलिटीज़ आपकी, इसके बाद जो है आपकी सारी डिसेबिलिटीज़ खत्म हो जाएंगी। तो बाकी इस वीडियो में जो है मैं आपको Hemophilia के बारे में बताता हूँ और बाकी वीडियो स्टार्ट करते हैं कि आपके एग्जाम पर्पस के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें आने होने वाली हैं। तो आपने कभी देखा होगा कि एग्जाम में क्या होता है, कई बार ना कुछ छोटे-छोटे क्वेश्चंस आ जाते हैं। जैसे, जैसे मैं इसमें बता रहा हूँ Hemophilia, the word Hemophilia derives from two Greek words. ये भी आ सकता है कि Hemophilia कहाँ से लिया गया है, ग्रीक वर्ड है या लैटिन वर्ड है। तो आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि Hemophilia वो कहाँ से लिया गया है, ग्रीक वर्ड है। और हेमा का मीन होता है, hema meaning blood and philia meaning affection. तो ये जो Hemophilia है ये दो ग्रीक वर्ड से लिया गया है, हेमा और फिलिया। ये आप याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं Hemophilia के बारे में। तो ये क्या होता है, ये इनहेरिटेड ब्लीडिंग डिसऑर्डर होता है, occurs when blood clotting factors are faulty और मिसिंग। यह विकार जब होता है जब जो आपका रक्त का जो थक्का, जो आपके जो, अ, गुच्छे होते हैं वो जो है फॉल्टी होते हैं, तो बेकार होते हैं या फिर वो गायब होते हैं, ठीक है। तो Hemophilia जो है इनहेरिटेड ब्लीडिंग डिसऑर्डर है, ये आपको याद रखना है। और स्पेसिफिक मैं आपको समझा देता हूँ, जैसा आप एग्जाम्पल के थ्रू देख पा रहे हो। तो होता क्या है Hemophilia में कि जैसे आप देख रहे हो नॉर्मल ब्लड वेसल है, ठीक है, इसमें जैसे मान लो टीयर ये फट गई तो ये प्लेटलेट्स और क्लोटिंग फैक्टर जो है इसको बंद करते हैं ढंग से। पर लेकिन Hemophilia का जो पेशेंट होता है, आप जैसा देख पा रहे हो, तो यहाँ पे क्या होता है, अनकंट्रोल्ड ब्लीडिंग होती है, वो ब्लीडिंग रुक नहीं पाती। जैसा आप इसमें देख पा रहे हो वो जो ब्लीडिंग है वो रुक नहीं पाती, उसकी वजह से जो है, जो Hemophilia का पेशेंट होता है या फिर कोई भी होता है इंसान, उसको जो है वो ब्लड रेगुलर आता ही रहता है। तो Hemophilia कब होता है? Hemophilia happens when you don't have enough clotting factors to help control how much you bleed. Hemophilia जब होता है जब आपके पास जो है क्लॉटिंग फैक्टर्स नहीं होते और आप जो ब्लीड करते हो बिना किसी रीजन के जो है आप ब्लीड करते हो, कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है। They may bleed more than normal after being injured. और कोई अगर इंजर्ड हो जाता है या किसी को चोट लग जाती है सर्जरी के बाद उसका जो ब्लड है निकलता रहता है। तो होता क्या है, जो क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं प्रोटीन्स इन योर ब्लड, आपके ब्लड में जो प्रोटीन होता है उसमें जो क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं वो वर्क नहीं करते, ठीक है। वो ब्लीडिंग जो है स्लो रहती है, वो फैक्टर इतना जो है वो हाई नहीं रहती। जैसे नॉर्मल जो इंसान होता है उसमें जैसे कट लग गया तो वो ब्ली-, जो ब्लीडिंग करना होता है वो जल्दी बंद हो जाता है, पर लेकिन जो Hemophilia का पेशेंट है उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है। तो जो ये Hemophilia है ये जो है इट ऑलमोस्ट अफेक्ट मेल्स, ये क्या है मेल्स को अफेक्ट करता है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। और ऐसा नहीं है कि फीमेल्स को नहीं करता, बट मेल्स को ज़्यादा करता है। और आगे चलते हैं, इंपॉर्टेंट की चीज़ की बात करते हैं, ये है वर्ल्ड Hemophilia डे कब मनाया जाता है। तो ये आपको याद रखना है, ये हर साल 17 अप्रैल को जो है मनाया जाता है वर्ल्ड Hemophilia डे, और एग्जाम में आ भी सकता है।
आगे बात करते हैं इसके सिम्टम्स की कि इसके सिम्टम्स क्या-क्या हो सकते हैं। तो bleeding into the joints cause swelling, pain और टाइटनेस। जो ब्लीडिंग है वो जैसा आप फोटो में देख पा रहे हो यहाँ पे ब्लीडिंग जॉइंट्स के अंदर होती है, ठीक है। और ये क्या है, स्वेलिंग कर देती है, सूजन कर देती है, पेन मतलब दर्द और टाइटनेस मतलब अकड़ाहट जो लगती है ना, तो उस एरिया में अकड़ाहट लगेगी। और जो है खून बहता ही रहता है। इनहेरिटेड ब्लीडिंग डिसऑर्डर मतलब अगर आपको अंदर ब्लीडिंग हो रही है तो वो होती ही रहेगी और बाहर भी हो सकती है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था वॉन विलीब्रैंड डिसीज के बारे में, तो उसमें भी क्या है वो, जो है आपका लाइफ लॉन्ग ब्लीडिंग डिसऑर्डर होता है, उसमें भी क्या है क्लॉटिंग फैक्टर्स की कमी होती है। और इसके जो कुछ सिम्टम्स हैं जैसे bleeding of the mouth and gums hard to stop after losing a tooth. तो जैसे किसी का अगर दांत टूट जाता है तो उसके बाद जो है उसको ब्लीडिंग होती ही रहती है, वो ब्लीडिंग रुकती ही नहीं है। तो haemophilia के पेशेंट के साथ जो है उसको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है कि वो जो है ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करे जिसमें जो उसे ब्लीडिंग ना हो। तो haemophilia के पेशेंट को जो है इस तरीके से ब्लीडिंग होती है। ब्लीडिंग आफ्टर वैक्सीनेशन, अगर वो टीकाकरण करा के आया तो उसके बाद भी जो है उसे ब्लीडिंग होगी। और ब्लड इन दी यूरिन और स्टूल, तो जब वो वॉशरूम जाएगा या फिर बाथरूम करने जाएगा तो उस टाइम पे जो है उसको ब्लड आएगा अपने यूरिन में या फिर स्टूल के टाइम पे। और frequent and hard to stop nose bleed, तो जिसकी भी जैसे नक्सरी बोलते हैं कि नक्सरी जो छूटती है या फिर अगर नाक से ब्लड आता है, किसी ने अगर लड़ाई हो गई, आपने किसी ने घुसा मार दिया तो यहाँ पे, या फिर कोई गिर गया और किसी प्रकार उसको चोट लग गई तो वहाँ से जो है उसका ब्लड रुकेगा नहीं, ठीक है। और अब बात करते हैं इसके टाइप्स के बारे में कि इसकी जो टाइप्स क्या-क्या हैं। तो देखो बहुत जगह पे जो है लिखा हुआ है कि इसके तीन टाइप हैं, इसके दो टाइप हैं, स्पेसिफिक यही मेंशन रहता है। पर लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि देखो ये दो मेन टाइप हैं जो आपकी, अ, मेंशन है गवर्नमेंट की वेबसाइट्स पे। तो मैं दो ही टाइप के बारे में बात करूंगा। थर्ड अगर कोई टाइप अगर कोई बोलता भी है तो ऐसा नहीं है, वो सीवियर टाइप हो जाएगा और वो बहुत रेयर टाइप होगा, तो आप उसको भी मान सकते हो। तो haemophilia की जो टाइप्स हैं दो टाइप है, haemophilia ए जिसे क्लासिक haemophilia बोला जाता है और haemophilia बी जिसे क्रिसमस डिजीज भी बोला जाता है। तो यहीं से क्वेश्चन फ्रेम होगा, ये इंपॉर्टेंट याद रखना आप, ठीक है। तो haemophilia बी को क्रिसमस डिजीज बोला जाता है और haemophilia ए को क्लासिक haemophilia बोला जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि क्लासिक haemophilia किसे बोला जाता है, haemophilia ए बोल देंगे, बी बोल देंगे, सी बोल देंगे, डी बोल देंगे, तो आपको याद होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं। तो haemophilia ए जो होता है classic hemophilia caused by a lack और decrease of clotting factor A, ये इंपॉर्टेंट है। ये जो haemophilia ए होता है ये क्लॉटिंग फैक्टर ए के मिसिंग और कम होने की वजह से होता है। लिखा है ना कॉज्ड बाय लैक, लैक का मतलब होता है कमी और डिक्रीज का मतलब होता है कि वो फैक्टर कम है, कमी भी है और कम भी है। सेम haemophilia भी कॉज्ड बाय लैक और डिक्रीज ऑफ क्लॉटिंग फैक्टर नाइन। तो मेन जो है फैक्टर एट और नाइन की वजह से जो है haemophilia होता है। और भी सिम्टम है पर लेकिन मेन सिम्टम क्लॉटिंग फैक्टर एट और नाइन नहीं होते, ठीक है। और दूसरा सिम्टम, ये जो टाइप्स हैं ये मैंने आपको बता दी। अब मैं आपको बात बताता हूँ कॉजेज़ के बारे में। तो देखो कॉजेज़ में जैसा बता देता हूँ, Father does not have haemophilia X Y, father को कोई भी जो है hemophilia नहीं है, ठीक है। Women carries the abnormal gene on one of her X chromosome, तो वुमेन जो है hemophilia से जो है पीड़ित है, उसको hemophilia है, उसके जो एक एक्स में जो है hemophilia है। तो कितने चांसेस हैं, जैसा आप देख पा रहे हैं एक्स वाई अगर बच्चा जो है इस कॉम्बिनेशन से होता है और अगर एक्स वाई, तो ये जो है 50% चांस जो है सन जो है हो सकता है hemophilia से, और 50% चांस जो है वो गर्ल्स के लिए हो सकता है, जो डॉटर है उनके लिए हो सकता है। तो ये कॉजेज एक इंपॉर्टेंट कॉजेज है, ठीक है। अगर मदर के पास जीन है आपका, अ, hemophilia का, ठीक है, तो अगर क्रोमोसोम जो गर्ल्स का होता है वो एक्स एस होता है और बॉयज़ का होता है एक्स वाई। तो इसमें क्या है, अगर एक एक्स डिफेक्टिव है, तो जैसा मैंने आपको बताया यहाँ पे आप जैसा देख पा रहे हैं, अगर एक एक्स डिफेक्टिव है तो उसमें क्या है आपके सन भी 50% चांस है और फीमेल के भी 50% चांस है। तो ये याद रखना 50% चांस है, यही दोनों के केसेस में अप्लाई होता है, ठीक है। तो एक्सेप्शन केस क्या होता है, एक्सेप्शन केस क्या है, it is very rare for a girl to be born with haemophilia, मतलब ये बहुत रेयर है कि जो लड़कियां हैं उनको hemophilia हो। Daughter will, daughter will then have the abnormal gene on both of her X chromosomes. तो होता क्या है कि ऐसा हो सकता है जैसे कि, अ, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई hemophilia से हो, बट लेकिन अगर कोई भी किसी की बेटी है, ठीक है, और अगर उसके अंदर एबनॉर्मल जीन है तो हो सकता है कि उसके जो दोनों एक्स क्रोमोसोम्स हैं वही जो है दोनों इफेक्टिव हो। लाइक एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताता हूँ, आप यहाँ देखो जैसे फादर है, but it can happen if the father has haemophilia. तो मान लो फादर को hemophilia है, ठीक है, mother carries the gene for haemophilia, तो दोनों मदर, मदर में भी है और फादर में भी है, तो जो लड़की होगी वो जो है दोनों ही एक्सेस क्रोमोसोम में, ठीक है, इसके दोनों ही जो जीन होंगे वो इफेक्टिव होंगे। Daughter will then have the abnormal gene on both of her X chromosome, तो जो डॉटर होगी उसको जो है दोनों ही, पहले में केस में मैंने आपको बताया था कि 50-50% चांस है, और इस वाले केस में क्या है कि आपका जो hemophilia का जो आपका, आ, जो लड़की के साथ कॉम्बिनेशन बनेगा, क्योंकि लड़की के जो जीन होते, जो क्रोमोसोम होते हैं वो एक्स एक्स होते हैं, ठीक है, और बॉयज़ के होते हैं एक्स वाई। अब इस दोनों कंडीशन में क्या है कि जो फादर का एक्स है, ठीक है, और जो मदर का, मदर का एक्स एक्स है, तो एक फादर से मिलेगा और एक मदर से मिलेगा, तो दोनों ही जो है, क्योंकि मदर और फादर दोनों ही इफेक्टिव हैं, तो डॉटर, जो डॉटर होगी वो भी जो है उससे इफेक्टेड होगी, ठीक है। आगे बात करते हैं इसके डायग्नोसिस की। तो डायग्नोसिस में क्या आता है इंपॉर्टेंट जो है, तो जो hemophilia है, complete blood count CBC, providers use this test to measures and study blood cell. तो जो आपका सीबीसी है, ठीक है, ये यूज किया जाता है स्टडी ब्लड सेल को, ठीक है, मेजर और स्टडी ब्लड सेल्स को करने के लिए, ताकि ये जो है आ, पता लगा सके कि किसको जो है कौन से वाला hemophilia है। तो सीबीसी कराया जाता है, ये ब्लड टेस्ट होता है। और एक ये है आपका prothrombin time PT test, providers use this test to see how quickly your blood clots. तो इसमें क्या है, जितने भी आपके जो डॉक्टर्स होते हैं वो ये चेक करते हैं कि आपका जो आप वो थोड़ा सा आपको ना हल्का सा कट लगाते हैं और वो चेक करते हैं कि आपका जो ब्लड क्लॉट है, आपका जो ब्लड है वो कितने टाइम में रुक रहा है। तो ये जो है ये टेस्ट किया जाता है आपका Hemophilia के पेशेंट के लिए, ये चीज़ आपको याद रखनी है। ये थर्ड है आपका activated partial thromboplastin time test. This is another blood test to time blood clot formation. तो ये भी एक तरीके का ब्लड टेस्ट है कि ब्लड फॉर्मेशन को देखने के लिए, ठीक है, ये आप याद रखना। और फोर्थ है आपका स्पेसिफिक क्लॉटिंग फैक्टर टेस्ट। ये स्पेसिफिक जैसे मैंने बताया था, this blood test shows level of specific clotting factors level such as factor eight and nine. तो ये जो टेस्ट होता है ये स्पेसिफिक फैक्टर एट को चेक करने के लिए, स्पेसिफिक फैक्टर नाइन को चेक करने के लिए होता है कि वो ब्लड क्लॉट कर रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, मिसिंग है, फॉल्टी है, तो वो ब्लड टेस्ट किया जाता है। और आगे चलते हैं तो ट्रीटमेंट की बात करते हैं कि ट्रीटमेंट क्या है। तो टाइप ए का जो ट्रीटमेंट है, टाइप ए मैंने आपको बताया जिसको क्लासिक Hemophilia भी बोला जाता है, तो डेस्मोप्रेसिन इंजेक्शन जो है सिंथेटिक है, मैन मेड हार्मोन। ये मैन मेड मतलब इंसानों ने बनाए, that helps to stimulate the release of factor eight and another blood factor that carries and binds to it. तो ये बॉडी में डाले जाते हैं, ठीक है, इंजेक्शन के थ्रू। और इसमें क्या होता है कि जब किसी की बॉडी जो है क्लॉटिंग फैक्टर नहीं बना रही होती फैक्टर एट की कमी की वजह से, लैक की वजह से या फिर फॉल्टी की वजह से, तो ये क्या है कि जाते हैं बॉडी में और ये जो है जहाँ पे भी आपकी बॉडी में कट लगा होता है, क्लॉटिंग, क्लॉटिंग नहीं हो पा रही, तो ये वहाँ पे जाके क्लॉटिंग करते हैं। और आपका जो है, और जो डेस्मोप्रेसिन इंजेक्शन होता है, ठीक है, does not work for the people with type B haemophilia. तो ये जो डेस्मोप्रेसिन इंजेक्शन होता है, ये चीज़ याद रखनी है कि टाइप बी Hemophilia जो मैंने आपको बताया था क्रिसमस डिजीज, उनके ऊपर जो है एप्लीकेबल नहीं होता, ठीक है, उन पे जो है वर्क नहीं करता। और इसमें क्या है, टाइप बी के लिए recombinant factor nine therapy is the recommended treatment for individuals with haemophilia B. तो रिकॉम्बिनेंट फैक्टर नाइन थेरेपी जो है उनको दी जाती है, जिसमें जो है उसमें उनको जो है ट्रीट किया जाता है। People with haemophilia who are treated with other plasma purified और recombinant factor produce may develop antibodies called inhibitors, ठीक है। तो ये जो है इनकी बॉडी में जो है इनको इनहिबिटर्स दिए जाते हैं, जिनको अब बोलते हैं एंटीबॉडीज बोला जाता है, ताकि जो है उनकी बॉडीज में जो भी आपकी जो फैक्टर नाइन मिसिंग है या और जो दिक्कतें हैं वो जो है उनको प्लाज्मा मतलब उनकी जो ब्लड होता है उनका ब्लड प्योरीफाई करके और उनमें जो है दूसरा ब्लड डाला जाए जिसके अंदर फैक्टर नाइन जो है वो मिसिंग नहीं होता। और वो जो पीपल होते हैं वो Hemophilia ए के भी हो सकते हैं, बी के भी हो सकते हैं, ठीक है, और सीवियर कंडीशन में भी हो सकते हैं। तो उनको जो है रिकॉम्बिनेंट फैक्टर जो है प्रोड्यूस किए जाते हैं उनकी बॉडी में और एंटीबॉडीज डेवलप की जाती हैं, ताकि जो है जो क्लॉटिंग नहीं हो पा रही उनकी बॉडी में, कट इंटरनल ब्लीडिंग हो रही है चाहे आउटसाइडर ब्लीडिंग हो रही है, तो दोनों को जो है रोका जा सके, ठीक है। और ये जो है ये जो है आपका जो रिकॉम्बिनेंट है, ये दोनों मैंने आपको बता दिए, टाइप ए के बारे में भी और टाइप बी के बारे में भी, तो ये आप याद रखना। और एक चीज़ और बता देता हूँ आपको, और इसमें क्या होता है, क्लॉटिंग फैक्टर्स लेवल क्या होते हैं, तो clotting factors level help control bleeding.
Health care providers categorize hemophilia as mild, moderate, severe based on the amount of clotting factors. तो मैं आपको बता देता हूँ कि people who have 5 to 30% of the normal amount of clotting factors in their blood have mild hemophilia. तो माइल्ड haemophilia उन्हें बोला जाता है जिनकी बॉडी में 5 से 30% के बीच में नॉर्मल अमाउंट में क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं। People with 1 to 5% of the normal level of clotting factors have moderate hemophilia. जिनके 1 से लेके 5% के बीच में जो भी क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं उनको क्या है, मॉडरेट haemophilia बोला जाता है। और जिनके 1% से भी कम क्लॉटिंग फैक्टर होते हैं उनको सीवियर haemophilia बोला जाता है। तो ये जितनी भी चीज़ें थी मैंने आपको इंपॉर्टेंट बता दी। बाकी नेक्स्ट वीडियो में आपको haemophilia फेडरेशन इंडिया, ठीक है, एच एफ आई, ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। तो मैं आपको जो है नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में बताऊंगा। बाकी इस वीडियो में मैंने आपको जितनी चीज़ें थी, ठीक है, टाइप ए टाइप बी के बारे में क्या थेरेपीज दी देनी चाहिए थी, ठीक है, ये जो मैंने आपको बताया फैक्टर 8 फैक्टर 9 के बारे में, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और टाइप बी के बारे में बताया आपको मैंने। और यहाँ पे आप जैसा देख पा रहे हैं ये जो मेन इंपॉर्टेंट थे टाइप, ठीक है, ये याद रखना आप। Hemophilia बी को क्रिसमस डिजीज बोला जाता है, haemophilia ए को क्लासिक hemophilia बोला जाता है। देखो अभी ऐसा नहीं है इससे क्वेश्चन फ्रेम हो रहे हैं, बट आगे जो है जो भी एग्जामिनर्स हैं वो इनसे क्वेश्चंस बना सकते हैं, ऐसा नहीं है कि बनाएंगे नहीं। और जो मेन आपको बताया मैंने वर्ल्ड haemophilia डे कब आता है, ये इंपॉर्टेंट है। और hemophilia के बारे में जो मैंने आपको ये बताया था कि ये वर्ड्स आए कहाँ से हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैंने अभी hemophilia के वीडियो में ये बता दिया। बाकी नेक्स्ट वीडियो में जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है आपकी और जो मैंने आपको अभी बताया, यहाँ पे आप जैसा देख पा रहे हैं, ठीक है, H F I I haemophilia federation India के बारे में जो है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा और उस वीडियो में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बारे में बताऊंगा, ठीक है। बाकी जब तक जो है आप चैनल पे बने रहें, मिलते हैं जब तक नेक्स्ट वीडियो में। और आप अपने चैनल disability को जो है लोगों तक शेयर करें जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, और जो है आप ऐसी मेरे को जो है सपोर्ट करते रहें। और प्लीज़ यार Comment किया करें जितने भी लोग वीडियोस देख रहे हैं, तो पता नहीं चलता कि वीडियोस कैसी बन रही है कैसे नहीं बन रही। तो जितने भी लोग हैं जो यहाँ तक वीडियो में पहुँचे हैं वो प्लीज़ Comment डाउन करें और बताएं कैसी लगती है, और उससे जो है मेरे को भी थोड़ा अप्रिसिएशन मिलेगा कि हाँ जो स्टूडेंट्स हैं वो वीडियो देखते हैं। बाकी मिलते हैं जब तक नेक्स्ट वीडियो में। अगर किसी को भी किसी चीज़ के रिगार्डिंग कोई क्वेरीज है, किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग क्वेरीज है, तो उनको प्लीज़ Comment डाउन करें। और मिलते हैं जब तक नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय, और जब तक जो है पढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।